आपके सामने maths का क्वेश्चन लेकर आए। क्वेश्चन क्या बोला, findthevalueofx and y, और यहाँ पे दिया हुआ x square plus y square equal to sixty one और x cube minus y cube equal to ninety one. तो हमें यहाँ पर एक्स एंड वाई की वैल्यू फाइंड करनी है। तो चलिए मैं इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करके दिखाती हूँ। तो ये हमारा इक्वेशन दिया हुआ है, ठीक है। तो इसको मैं इक्वेशन फर्स्ट मान लेती हूँ और इसको इक्वेशन मैं सेकंड मान लेती हूँ, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए हम यहाँ क्या करेंगे, from equation second, equation second में देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, इक्वेशन सेकंड दिया हुआ है x cube minus y cube equal to ninety one, ठीक है। तो x cube minus y cube इसका फॉर्मूला तो हम सभी जानते हैं क्या होता है, एक्स माइनस वाई और ब्रैकेट में क्या रहता है, x square plus x y plus y square equal to ये क्या दिया है नाइन्टी वन। तो जस्ट यहाँ पर हमने x cube minus y cube को यहाँ पे फॉर्मूला लिख दिया, ठीक है। अब इसके आगे क्या करेंगे, ये है एक्स माइनस वाई, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये एक्स स्क्वायर और ये प्लस वाई स्क्वायर, इनको एक साथ लिखिए और ये क्या है प्लस एक्स वाई, इसको लास्ट में लिखिए, ठीक है। इक्वल टू ये क्या दिया हुआ है नाइन्टी वन, ठीक है। अब इसके आगे देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर फर्स्ट इक्वेशन में x square plus y square की वैल्यू कितनी दी है सिक्सटी वन, और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं x square plus y square है, तो ये हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा, मैं पेज थोड़ा ऊपर करूँ, ये हो जाएगा हमारा एक्स माइनस वाई और ब्रैकेट में इस x square plus y square की जगह हम क्या लिखेंगे सिक्सटी वन, ठीक है। तो ये सिक्सटी वन हो गया और ये क्या है आपका plus x y equal to ये क्या है आपका नाइन्टी वन, ठीक है। तो ये हमारा क्या था, ये हमारा सेकंड ही इक्वेशन है, ठीक है। जस्ट फॉर्मूला डायरेक्ट हमने लगा दिया सेकंड इक्वेशन में, ठीक है, सिंपल था। अब देखिए फर्स्ट इक्वेशन हमारा यहाँ पर क्या है, तो हमने यहाँ पर सेकंड इक्वेशन को क्या लिख दिया, एक्स माइनस वाई ब्रैकेट में sixty one plus x y equal to ninety one. अब ये देखिए फर्स्ट इक्वेशन को थोड़ा समझ लीजिए, ये क्या है x square plus y square equal to sixty one, ये हमारा फर्स्ट इक्वेशन है, ठीक है। तो यहाँ पर भी देखिए इसमें भी आपको फॉर्मूला बनाना है। तो देखिए x square plus y square का हमें ऐसा फॉर्मूला बनाना है, ऐसा जिसमें आपका क्या आए एक्स माइनस वाई आए और एक्स वाई आए, ठीक है ना। इसका ऐसा फॉर्मूला होना चाहिए जिसमें जिसके इसके फॉर्मूले में एक्स माइनस वाई होना चाहिए और एक्स वाई होना चाहिए। तो देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम यहाँ जानते हैं कि एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, वो होता है x square plus y square minus two x y, ये हम सभी जानते हैं। देखिए इसके आगे क्या करेंगे, ये जो है आपका x square plus y square ये यहीं पर रहेगा, ठीक है। ये जो माइनस टू एक्स वाई है ना, इसको हम इधर शिफ्ट कर देंगे, तो ये क्या हो जाएगा एक्स से माइनस वाई का होल स्क्वायर, ये minus two x y L H S side में आएगा तो प्लस टू एक्स वाई हो जाएगा इक्वल टू ये आपका x square plus y square ये आपका यहीं पर रहेगा, ठीक है। और हम इसको कैसे लिख सकते हैं यहाँ पर x plus x square plus y square equal to x minus y का whole square plus two x y, ठीक है। तो आप यहाँ देख सकते हैं हमारा जो फर्स्ट इक्वेशन, यही हमारा फर्स्ट इक्वेशन था। फर्स्ट इक्वेशन में क्या है x square plus y square equal to sixty one. हमने यहाँ पर x square plus y square का ऐसा फॉर्मूला बनाया जिसमें आपका आ रहा है एक्स माइनस वाई का whole square plus two x y, ठीक है। तो ये इसका फॉर्मूला बन गया। अब देखिए यहाँ पर हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पर इसकी जगह ये क्या दिया हुआ है x square plus y square की वैल्यू कितनी दी हुई है सिक्सटी वन, तो हम यहाँ पर ये सिक्सटी वन लिख देते हैं, ठीक है, इक्वल टू और ये क्या है आपका एक्स माइनस वाई का whole square plus two x y, ठीक है। तो यहाँ पर आपको देखिए कंफ्यूज नहीं होना है, यहाँ पर जो हमने फॉर्मूला बनाया है ना, आप इसको जब ओपन करेंगे, किसको, इसको, इसको ओपन करेंगे तो ये किसके बराबर आ जाएगा, ये पूरा जो है ना ये आपका बराबर हो जाएगा x square plus y square के बराबर, और जो कि दिया है 61 के बराबर, तो आपका ओरिजिनल जो इक्वेशन उसी के बराबर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये आ गया। अब हम देखिए हमारे पास क्या है, ये हमारा सेकंड इक्वेशन है। फर्स्ट इक्वेशन हमारा क्या है, यही हमारा फर्स्ट इक्वेशन है। ये फर्स्ट इक्वेशन क्या है, ये देखिए इसको पहले लिखते हैं, ये क्या दिया हुआ है एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर प्लस, और ये क्या दिया हुआ है आपका two x y equal to sixty one, यही हमारा फर्स्ट इक्वेशन है, ठीक है। अब इन दोनों इक्वेशन पे आप ध्यान दीजिए, यहाँ पर देखिए हमने फर्स्ट इक्वेशन को, फर्स्ट इक्वेशन को x minus Y का होल स्क्वायर का ही फॉर्मूला लगाकर क्यों बनाया है, इसलिए क्योंकि अब आप यहाँ देखेंगे दोनों इक्वेशन में, ये हमारा सेकंड इक्वेशन है, ये हमारा फर्स्ट इक्वेशन है, इन दोनों इक्वेशन में आप देख सकते हैं कि आपको दो टर्म सेम दिख रहा होगा। यहाँ फर्स्ट सेकंड इक्वेशन में भी x minus Y है, यहाँ पर भी आपका x minus Y है, यहाँ आपका एक्स वाई है तो यहाँ भी एक्स वाई है, तो दोनों इक्वेशन में आपको x minus Y और एक्स वाई कॉमन दिख रहा है। तो अब इस, तो अब क्या होगा, ये थोड़ा सॉल्व करना इजी हो जाएगा। कैसे, अगर हम इसको लेट मान लें, क्या मान लें, एक्स माइनस वाई को हम क्या मान लेते हैं, ए मान लेते हैं, let A equal to x minus y, और यहाँ पर ये जो एक्स वाई जो है दोनों में एक्स वाई है, यहाँ पर देखिए, तो इसको हम बी मान लेते हैं, ठीक है। ये आपको समझ में आया, ठीक है। तो अब हम जब ए बी के टर्म में लिखेंगे तो ये हमारा इक्वेशन क्या बन जाएगा, पेज ऊपर करते हैं, यहाँ पे देखिए हमारा इक्वेशन क्या बन जाएगा, यहाँ पर इस x minus Y की जगह हम क्या लिखेंगे, ए, तो यहाँ पे ए लिखिए, फिर ये वाला देखिए ब्रैकेट है, ब्रैकेट लगाइए, ये क्या है आपका 61 प्लस, और इस एक्स वाई की जगह हम क्या लिखेंगे, ये बी के बराबर है, यहाँ बी लिखिए इक्वल टू ये आपका क्या है 91 है। और ये फर्स्ट इक्वेशन देखिए हमारा क्या है एक्स माइनस वाई, तो एक्स माइनस वाई को हमने क्या माना है, ए माना है, तो इसकी जगह ए लिखिए, और यहाँ पे पावर क्या है 2 है, इस पावर 2 लगाइए, फिर ये क्या प्लस, फिर ये आपका 2 है, 2 लिखिए, और यहाँ पर इस एक्स वाई की जगह हम क्या लिखेंगे, इसको हमने बी माना है, यहाँ बी लिखिए, इक्वल टू ये क्या है आपका 61। तो ये हमारा फर्स्ट इक्वेशन ही है और ये हमारा सेकंड इक्वेशन है, ठीक है। अब देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, from equation first, equation first हमारा क्या है, A square plus two b equal to sixty one है। तो देखिए टू बी जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा 61, और ये प्लस ए स्क्वायर जो है हम इधर शिफ्ट कर देंगे तो ये माइनस ए स्क्वायर हो जाएगा। तो हम यहाँ से देखिए बी की वैल्यू कैसे निकालेंगे, ये 2 जो इसके साथ इंटू में है ना, तो बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये 2 हम इधर शिफ्ट कर देंगे तो ये हो जाएगा 61 माइनस ए स्क्वायर, ये जो 2 है आर एच एस में आएगा तो इसके डिवाइड में चला जाएगा, ठीक है। तो इक्वेशन फर्स्ट से हमने बी की वैल्यू, इस इक्वेशन फर्स्ट से बी की वैल्यू हमने ये निकाला। अब इस इक्वेशन फर्स्ट से बी की वैल्यू जो निकाले, इस बी की वैल्यू को हम सेकंड इक्वेशन में पुट कर देंगे तो हमारा जो इक्वेशन सेकंड है वो एक ही वेरिएबल में आ जाएगा, ठीक है। तो अब हम देखिए यहाँ पे क्या लिखेंगे, put the value of a B in equation second. तो इक्वेशन सेकंड हमारी क्या है, ए है, यही हमारी इक्वेशन सेकंड है। ब्रैकेट में क्या है, sixty one plus B equal to ninety one है। तो पहले इक्वेशन खोले, ये ए को इससे इंटू करेंगे सिक्सटी वन से तो सिक्सटी वन ए हो जाएगा, ये क्या है प्लस, अब ए को आप बी से इंटू कीजिए तो ये हो जाएगा A B equal to ninety one, ठीक है। अब हम यहाँ पर बी की वैल्यू रखेंगे तो देखिए यहाँ पे हम रख रहे हैं, ये है हमारा क्या है सिक्सटी वन ए, तो यहाँ पे लिखिए सिक्सटी वन ए, ठीक है। फिर ये क्या प्लस, ये देखिए ए है और ये बी है, तो ये ए तो यहाँ पे लिखिए, ठीक है, और ये जो बी है ये बी, इन दोनों ए और बी के बीच में इंटू का साइन है, इन दोनों के बीच में, तो इस बी की जगह हम क्या लिखेंगे, ये वैल्यू रखेंगे। ये क्या है यहाँ पर sixty one minus A square upon two equal to ninety one, ठीक है, ये आ गया। तो अब चलिए इसको सॉल्व करते हैं, पेज ऊपर करते हैं। तो ये हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखिए ये क्या है सिक्सटी वन ए, तो सिक्सटी वन ए प्लस, अब देखिए यहाँ पर ये, यहाँ पर ये इंटू ऐसे लगाइए, तो अब हम इसको ब्रैकेट खोलेंगे तो ए जो है पूरा किससे इंटू होगा, इससे इंटू होगा ए, और ये ब्रैकेट में क्या है आपका sixty one minus A square upon two, ये हो गया इक्वल टू ये क्या हो गया नाइन्टी वन। फिर देखिए सिक्सटी वन ए प्लस, अब देखिए ए को सिक्सटी वन से इंटू कीजिए तो सिक्सटी वन ए हो जाएगा, ठीक है। फिर ये क्या है माइनस, फिर ये ए को ए स्क्वायर से इंटू करेंगे तो ए स्क्वायर में ए इंटू करेंगे तो ए क्यूब हो जाएगा, ये क्या है upon two equal to ninety one, ठीक है। ये सिक्सटी वन ए है, इसको अपॉन वन कर लीजिए, ठीक है। अब इनका एलसीएम आप लीजिए, तो एलसीएम लेंगे तो आपका क्या आएगा, यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो यहाँ नीचे टू आएगा। फिर यहाँ पे देखिए ये यहाँ पे एलसीएम डिनोमिनेटर में वन और टू है तो एलसीएम टू आएगा। आप टू से सिक्सटी वन ए को इंटू कीजिए तो टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व। <clears throat> Just यहाँ पर हम यहाँ पे एलसीएम ले रहे हैं, ठीक है, प्लस, और फिर ये क्या है प्लस यहाँ पे लगाइए, फिर ये क्या है ये sixty one A minus A cube equal to ninety one, ये आया हमारे पास, ठीक है। पेज हम ऊपर करते हैं, इसके आगे देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, आपका यहाँ पर ये वन ट्वेंटी टू ए है और ये सिक्सटी वन ए है, ठीक है, दोनों में ए लगा है प्लस है, तो यहाँ पर इनको ऐड कीजिए तो यहाँ पर ये होगा वन एट्टी थ्री ए और ये क्या है माइनस ए क्यूब, और ये जो टू है इसके साथ चला जाएगा तो इसके साथ इंटू में क्या हो जाएगा टू वन जा टू, टू नाइन जा एटीन, और क्या हो सकता है one eighty three A minus A cube, इसका साइन क्या है प्लस है, इसको इधर शिफ्ट कर देंगे तो ये माइनस वन एटी टू हो जाएगा। हम इसको एल एच एस साइड में लेकर आएंगे तो यहाँ क्या बचेगा जीरो, और हम क्या ले सकते हैं अगर हम माइनस साइन यहाँ से कॉमन निकाल लें तो देखिए ये सबका साइन चेंज हो जाएगा अगर माइनस साइन निकालते हैं कॉमन, तो माइनस साइन कॉमन निकालेंगे तो ये देखिए ये माइनस है ना, सबका साइन उल्टा हो जाएगा, ये क्या माइनस ए क्यूब है तो ये प्लस ए क्यूब हो जाएगा। फिर उसके ऑर्डर में लिखिए ए के ऑर्डर में, और ये क्या प्लस वन एटी थ्री है तो ये माइनस वन एटी थ्री हो जाएगा, और ये माइनस वन एटी टू है तो ये प्लस वन एटी टू हो जाएगा इक्वल टू जीरो, ठीक है। अब ये जो माइनस है इंटू में है ये इधर चला जाएगा माइनस जीरो के साइड, तो क्या हो जाएगा A cube minus one eighty three A plus one eighty two equal to, ये माइनस साइड इधर चला जाएगा जीरो के डिवाइड में चला जाएगा तो ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। ये आया हमारे पास, ये देखिए ये हमारा क्या है एक क्यूबिक इक्वेशन, देखिए यहाँ पावर क्या है थ्री है, तो आप यहाँ पे देखिए इसमें अगर हम पुट ए इक्वल टू अगर हम वन रखते हैं, ए की जगह हम क्या रखते हैं वन, तो देखिए यहाँ पे ए की जगह वन रखिए तो वन का होल क्यूब माइनस ये क्या है वन एट्टी थ्री, इस ए की जगह क्या रखेंगे into one plus one eighty three, तो हम यहाँ पे ए की वैल्यू वन रख के देखें तो one minus one eighty three plus one eighty two, आप यहाँ देख सकते हैं प्लस वन और प्लस वन एटी टू ये दोनों जोड़ेंगे one eighty three minus one eighty three, तो ये क्या हो जाएगा पूरा जीरो के बराबर इसके बराबर आ रहा है। इसका मतलब क्या है A equal A equal to one, one क्या है हमारा ए जो है हमारा क्या है ये, ये हमारा जो है फैक्टर, फैक्टर निकला, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि ए माइनस वन क्या है is a factor, is a factor है, ठीक है। तो अब बाकी हम फैक्टर कैसे निकालेंगे, तो इस ए माइनस वन से हम इसको डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो चलिए डिवाइड करते हैं, ए माइनस वन यहाँ पे रखिए और ये हमारा क्या है A cube minus one eighty three A plus one eighty two, ठीक है। तो देखिए कैसे ले जाएंगे, यहाँ पे ए क्यूब है, यहाँ ए है, तो ए स्क्वायर टाइम्स ले जाए तो ये हो जाएगा A cube minus A square, ठीक है। तो ये कैंसिल, ये प्लस, अब देखिए ये प्ल-, ये ए स्क्वायर यहाँ लिखिए, ये minus one eighty three A यहाँ पे लिखिए, ठीक है। नीचे उतारते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इसको कितने टाइम्स लेके जाएंगे, प्लस ए टाइम्स लेके जाएंगे, तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर और ये क्या हो जाएगा माइनस ए हो जाएगा, ठीक है। तो ये कैंसिल, अब ये प्लस, तो देखिए ये वन एट्टी थ्री ए है और ये ए है, तो इसमें से एक ए माइनस कर देंगे तो वन एट्टी टू ए हो जाएगा और विथ माइनस साइन क्योंकि ये बड़ा है, ठीक है। अब ये बचा है, इसको उतार लीजिए यहाँ पर, ठीक है। तो अब देखिए ये कितने टाइम जाएगा, ये minus one eighty two times जाएगा, तो one eight minus one eighty two से इसको इंटू करेंगे तो आपका ये पूरा यही टर्म आएगा। तो रिमाइंडर यहाँ पे क्या आया, ये सब कैंसिल, यहाँ रिमाइंडर जीरो आया। तो हमारे पास क्या आया, ए माइनस वन और दूसरा क्या है हमारा ये है A square plus A minus one eighty two equal to zero. ये आ गया हमारा फैक्टर। हमारा क्या था इक्वेशन, एक A cube minus one eighty three A plus one eighty two equal to zero यही था। तो यहाँ पर देखिए इसके फैक्टर ये आ रहे हैं, ए माइनस वन इंटू और ब्रैकेट में क्या है A square plus A minus one eighty two. देखिए अब क्या करेंगे ए माइनस वन, अब यहाँ पे देखिए ये इजीली फैक्टराइज हो जाएगा। ये क्या है आपका वन एटी टू है ना, ये देखिए इस पे ध्यान दीजिएगा, ये हमारा क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। यहाँ पे देखिए पावर टू है, तो इसको डिवाइड कीजिए तो ये हो जाएगा टू नाइन जा एटी, टू वन जा टू, फिर सेवन वन जा सेवन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। तो देखिए यहाँ पर क्या आ रहा है थर्टीन सेवन टू। तो देखिए यहाँ पर प्लस ए है ना, यानी कि यहाँ पे वन इंटू है तो वन ए है, वन ए कैसे आएगा यहाँ पर देखिए हम यहाँ पे क्या लिखेंगे A square plus fourteen A minus thirteen A minus one eighty two equal to zero, ये आया हमारे पास, ठीक है। तो ये हो जाएगा ए माइनस वन, ठीक है। यहाँ पर देखिए इसमें और इन दोनों में इसमें कॉमन निकालिए तो यहाँ ए आएगा तो ए प्लस फोर्टीन होगा, माइनस इसमें कॉमन क्या आएगा, इसमें कॉमन आएगा थर्टीन, तो ब्रैकेट के अंदर बचेगा A plus fourteen equal to zero, ठीक है। ये ब्रैकेट लगाइए तो यहाँ से हमें क्या क्या मिल रहा है, पेज हम ऊपर करते हैं, हमारे पास आ रहा है यहाँ पर ए माइनस वन, ठीक है। अब इसमें आपको कॉमन क्या दिख रहा है, ए प्लस फोर्टीन यहाँ भी है यहाँ भी है, तो ए प्लस फोर्टीन कॉमन निकाल दीजिए, तो ब्रैकेट में क्या बचेगा ए माइनस थर्टीन ये बचेगा, इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है। और इन सब का प्रोडक्ट क्या है, ज़ीरो के बराबर है। इसका मतलब ये है कि ए माइनस वन ये ज़ीरो के बराबर है, या ए प्लस फोर्टीन ये ज़ीरो के बराबर है, या ए माइनस थर्टीन ये ज़ीरो के बराबर है। तो यहाँ से देखिए ए की वैल्यू क्या आएगी, ये माइनस वन इधर जाएगा तो वन हो जाएगा। यहाँ से ए की वैल्यू क्या आएगी, ये प्लस फोर्टीन इधर शिफ्ट होगा तो माइनस फोर्टीन हो जाएगा, और यहाँ से ए की वैल्यू क्या आएगी, minus thirty one minus thirteen इधर शिफ्ट होगा तो प्लस थर्टीन हो जाएगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं ए की तीन वैल्यू आई है, और हमने ए क्या माना था, हमने लेट ए माना था। मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पर ए हमने माना था एक्स माइनस वाई को, और बी को हमने क्या माना था, एक्स वाई माना था। मैं यहाँ पर दिखा दूँ आपको, ये देखिए मैं पेज नीचे करके दिखा रही हूँ। ये देखिए हमने ए क्या माना था, ये, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये रहा, यस, ये देख सकते हैं यहाँ पर हमने ए क्या माना था एक्स माइनस वाई और बी क्या माना है एक्स वाई। तो हमारे पास ए की तीन वैल्यूज आई हैं। मैं पेज ऊपर करूँ, यस ये रहा, ये देखिए ये ए की कितनी वैल्यू आई है, आप यहाँ देख सकते हैं ए की यहाँ पर ये तीन वैल्यूज आई हैं, यानी कि ए किसके बराबर है एक्स माइनस वाई। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं x minus y equal to, पहली वैल्यू क्या आई है वन, तो यहाँ पर वन रखिए। फिर दूसरी वैल्यू क्या आई है तो x minus y equal to क्या लिखेंगे माइनस फोर्टीन। अगेन यहाँ पर ये एक वैल्यू थर्टीन यानी कि एक्स माइनस वाई की वैल्यू कितनी आई है थर्टीन आई है। तो ये तीन वैल्यूज यहाँ पर आई है, ठीक है, ये तीन वैल्यूज यहाँ पर आई है, ठीक है। ये यहाँ पर बी क्या दिया हुआ है, बी हमारा दिया हुआ है एक्स वाई दिया हुआ है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए हमारे पास ए की वैल्यू तो आ गई है, तीन वैल्यू। अच्छा हमने यहाँ पे बी माना क्या था, बी हमारा क्या आया था, यहाँ पे मैं एक चीज और दिखा दूँ, बी जो ए के टर्म में था वो मैं आपको दिखा देना चाहती हूँ। ये देखिए ये बी था हमारा, बी क्या था sixty one minus a square upon two, sixty one minus a square, मैं यहाँ पे लिख दूँ, बी हमारा था sixty one minus a square upon two, ठीक है। तो ये आया तो हमको बी की भी वैल्यू चाहिए, तभी तो हमें एक्स वाई की वैल्यू मिलेगी। तो देखिए पहले हम ए की वैल्यू वन रखेंगे, when when a equal to one, तो इसमें रखिए आप बी की, बी इक्वल टू क्या हो जाएगा सिक्सटी वन माइनस ए की वैल्यू क्या है यहाँ पर, यहाँ पर ए की जगह क्या रखेंगे वन का स्क्वायर अपॉन टू, तो ये हो जाएगा sixty one minus one upon two, तो b equal to sixty one में से वन गया सिक्सटी अपॉन टू, तो यहाँ क्या आया थर्टी। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं जब हमारा ए वन है, यहाँ पर दिखाएँ ए हमारा वन है, a one a equal to one, तो बी की वैल्यू क्या आ रही है आपकी थर्टी आ रही है, ठीक है। तो इसको बॉक्स के अंदर रखिए। अब हम दूसरी वैल्यू ए की क्या रखेंगे, ए की वैल्यू हम ये माइनस फोर्टीन रखेंगे, when a equal to minus fourteen, किसमें रखेंगे, इसमें रखेंगे, ये इसमें बी की जो वैल्यू, तो बी की वैल्यू हमें निकालनी है तो सिक्सटी वन माइनस यहाँ पे देखिए ए स्क्वायर, ए की वैल्यू क्या है माइनस फोर्टीन का होल स्क्वायर अपॉन टू, तो बी की वैल्यू क्या हो जाएगी सिक्सटी वन माइनस, अब देखिए माइनस फोर्टीन का होल स्क्वायर, तो माइनस माइनस प्लस और फोर्टीन फोर्टीन जा क्या होता है फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर जा फोर फाइव है, वन फोर जा one ninety six है, one ninety six upon two, ठीक है। तो देखिए वन नाइन्टी सिक्स में से आप यहाँ पे सिक्सटी वन माइनस कर दीजिए तो क्या आ जाएगा, यहाँ पे सिक्स में से वन गया आपका क्या बचा फाइव बचा, नाइन में से सिक्स गया आपका क्या बचा थ्री बचा, तो ये आ रहा minus one thirty five upon two. देखिए ये बड़ा है ना तो माइनस साइन, तो देखिए ए की वैल्यू जब माइनस फोर्टीन है, यहाँ पे देखिए ए की वैल्यू ए की वैल्यू जब क्या है माइनस फोर्टीन है तो बी की वैल्यू क्या आ रही है minus one thirty five upon two, ठीक है। तो ये दूसरी, ये मतलब कि बी की ये वैल्यू आई। अब हम बी की वैल्यू, अब ए की वैल्यू क्या रखेंगे, क्योंकि ए की तीन वैल्यू आई है, अब ए की वैल्यू हम when A equal to thirteen, ठीक है, तो इसी में रखेंगे हम, किसमें रखेंगे, जो हमारा वी बी जो है ना ये इसमें रखेंगे, इसमें रखेंगे तो हमको बी की वैल्यू मिलेगी, ठीक है। तो बी हमारा क्या है यहाँ पर, यहाँ पर बी हमारा, मैं यहाँ पे लिख दूँ sixty one minus A square upon two है, तो equal to sixty one minus, अब देखिए यहाँ पर ये ए है, ए की वैल्यू क्या है थर्टीन है, तो थर्टीन, अब इस पे स्क्वायर लगा तो स्क्वायर लगाइए अपॉन टू, तो यहाँ पर बी की वैल्यू क्या आ जाएगी सिक्सटी वन माइनस थर्टीन का स्क्वायर क्या होता है वन सिक्सटी नाइन होता है। मैं यहाँ पे दिखा दूँ थर्टीन थ्री थ्री नाइन थ्री थ्री, फिर वन थ्री वन सिक्सटी नाइन, ये वन सिक्सटी नाइन है अपॉन टू, ठीक है। तो अब देखिए वन सिक्सटी नाइन में से आप कितना माइनस कर दीजिए सिक्सटी वन, ठीक है, ये माइनस करेंगे तो ये नाइन में से वन गया, आपका क्या बचा यहाँ पर एट बचा, सिक्स सिक्स जीरो वन, तो ये आ रहा one zero eight with minus sign क्योंकि ये बड़ा है अपॉन टू, तो ये कट जाएगा two five ten two four eight, तो बी की वैल्यू क्या आ रही है माइनस फिफ्टी फोर आ रही है, कब, जब ए हमारा क्या है थर्टीन है। तो ये देखिए ये आ गया वैल्यू यहाँ पर, ठीक है। तो देखिए ए और बी की वैल्यूज आ गई हैं यहाँ पर, मैं दोबारा यहाँ पे लिख दूँ, देखिए ए की वैल्यू जब वन है, देखिए मैं यहाँ पे सब लिख दे रही हूँ, ए इक्वल टू वन है तब बी की वैल्यू क्या आ रही है थर्टी आ रही है, ठीक है। मैं यहाँ पे आपको दिखा दूँ, ए की वैल्यू ये वन है तो बी की वैल्यू थर्टी आ रही है। दूसरी क्या आ रही है यहाँ पर कि ए हमारा क्या है यहाँ पर माइनस फोर्टीन है तो बी की वैल्यू कितनी आ रही है minus one thirty five upon two. अब ये देखिए ए की वैल्यू जब थर्टीन है तो बी की वैल्यू कितनी आ रही है माइनस फिफ्टी फोर। तो ये ए और बी की वैल्यू हमें मिल गई है और हमने अब, अब हमें एक्स और वाई की वैल्यू मिलेगी हमें, क्योंकि हमने यहाँ पर क्या माना था ए बी को, ए हमारा था यहाँ पर लेट हमने क्या माना था शुरू में एक्स माइनस वाई और बी हमारा क्या है एक्स वाई है, यही है। तो देखिए यहाँ पर ए बी की तीन वैल्यू आई है तो यहाँ पे तीन केस बनेंगे, केस फर्स्ट, केस टू, ठीक है, और केस थर्ड, ठीक है, तीन केस बनेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो पहला देखिए यहाँ पर क्या है, पहला हम ये लेके चलेंगे one A equal to one और बी इक्वल टू थर्टी, तो ए इक्वल टू वन, तो ए हमने क्या माना था एक्स माइनस वाई, तो यहाँ पर x minus y equal to A हमारा, मैं और दूसरे और एक और तरीका यहाँ पे एक स्टेप और हमें लिखना है, पहले मैं वो लिख दूँ, हमारा ए, ए का वैल्यू क्या आया है यहाँ पे लिखिए A equal to one B equal to thirty. Case second में हम ये वैल्यू लेके चलेंगे A equal to minus fourteen B equal to minus one thirty five upon two. Third case में हम ये लेके चलेंगे ए इक्वल टू थर्टीन और बी इक्वल टू कितना माइनस फिफ्टी फोर, ठीक है। अब हम यहाँ पर ए क्या माने थे, ए हमने ये माना है, ए क्या माना है हमने यहाँ लिख दिया एक्स माइनस वाई को हमने ए माना है, यही तो लिखना होगा ना इसको, इसको ए को मैं और अच्छे से लिख दूँ, एक्स माइनस वाई को मैंने ए माना है और एक्स वाई को मैंने क्या माना है बी, तो यहाँ पर x y equal to B लिखिए, यहाँ पर भी लिखिए एक्स माइनस वाई को हमने ए माना है और x और यहाँ पर एक्स वाई को हमने b माना है। यहाँ पर भी लिखिए x minus Y को आपने a माना है और एक्स वाई को आपने b माना है, ठीक है। इस तरह से तीन केस लेके चलेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो ये देखिए ये क्या है, x minus y equal to ये a है, a की वैल्यू कितनी है वन, यहाँ वन रखिए। ये क्या है x y equal to b क्या है हमारा थर्टी, यहाँ पे रख दिया। यहाँ पर भी देखिए x minus y equal to a क्या है माइनस फोर्टीन और ये क्या है x y equal to b हमारा क्या है minus one thirty five upon two. ये देखिए क्या है x minus y equal to a है, ए हमारा क्या है थर्टीन, देखिए ए है तो यहाँ थर्टीन लिखिए और एक्स वाई क्या है हमारा बी है, बी हमारा कितना है माइनस फिफ्टी फोर, ठीक है। अब देखिए इसके फिर से देख लीजिए कुछ गलत तो नहीं है, यस थर्टी है, माइनस फोर्टीन, यस थर्टीन और ये आपका क्या है यहाँ पर माइनस फिफ्टी फोर, ठीक है। यह है हमारे पास। अब इसके आगे देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमारे पास x माइनस वाई जो दिया हुआ है वो वन के बराबर है और एक्स वाई हमारा यहाँ पर थर्टी। पहले हम ये केस फर्स्ट सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे हम यहाँ पर, हमारे पास देखिए क्या आया है, हमारे पास है x minus y equal to one, तो हम अब यहाँ पर x प्लस वाई का वैल्यू फाइंड करेंगे। तो हमारे पास x माइनस वाई एक रहेगा इक्वेशन और दूसरा x प्लस वाई रहेगा, तो हमको इजी में एक्स वाई दो लीनियर इक्वेशन मिल जाएंगे, तो एक्स वाई की वैल्यू इजीली फाइंड हो जाएंगे। तो अब हम x प्लस वाई का वैल्यू फाइंड करेंगे, कैसे फाइंड करेंगे देखिए x प्लस वाई का होल स्क्वायर, हमें x प्लस वाई चाहिए ना, तो x प्लस वाई का होल स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है, x square plus y square plus two x y, ठीक है, ये होता है, ठीक है। अब इसके आगे देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये है हमारा x प्लस वाई का होल स्क्वायर इक्वल टू, अब ये देखिए ये जो x square plus y square है ना, देखिए हमारे पास किसका किसका वैल्यू दिया हुआ है, एक्स वाई का दिया और एक्स माइनस वाई का, तो यहाँ पर तो हम रख लेंगे एक्स वाई की वैल्यू कितनी दी है थर्टी, अब ये एक्स माइनस वन वाई की वैल्यू कितनी दी है वन, तो देखिए ये जो x square plus y square है ना, इसको इस तरीके से सेट कीजिए कि इसके फॉर्मूले में एक्स माइनस वाई आए। तो मैंने बताया था पहले शुरू में इसका फॉर्मूला हम कैसे बनाएंगे, एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर, ठीक है, और फिर यहाँ पे लिख देंगे टू एक्स वाई। तो यहाँ पर देखिए इसकी जगह x square plus y square की जगह हमने ये लिखा है, क्या लिखा है एक्स माइनस वाई का whole square plus two x y. जब आप इसको ओपन करेंगे तो यही चीज आएगा x square plus y square. देखिए एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर क्या होता है, x square minus two x y plus y square, तो इसमें जो टू एक्स वाई रहेगा और इसमें जो टू एक्स वाई रहेगा आपस में कैंसिल होकर यही तो आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर x square plus y square की जगह हमने ये लिख दिया, अच्छा ये क्या है प्लस टू एक्स वाई। तो फाइनली हमको ये पता चला कि एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर का जो फॉर्मूला है ना वो है एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर, और ये two x y plus two x y ये फोर एक्स वाई हो जाएगा। तो ये फॉर्मूला हमें किसका मिला है, एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर। इसको हम इस तरीके से भी फॉर्मूला बना के ले सकते हैं। हमने यहाँ पर एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर में एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर क्यों फॉर्मूला बनाया, क्योंकि यहाँ पर एक्स माइनस वाई है तो इसकी वैल्यू हम वन यहाँ पर रख सकते हैं, और यहाँ पर एक्स वाई है तो इसकी वैल्यू थर्टी हम यहाँ पर रख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए इसके आगे हम यहाँ पे क्या करेंगे, तो ये जो एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर का ये जो फॉर्मूला है ना, ये केस सेकंड और थर्ड दोनों में यूज होगा। तो देखिए ये क्या है आपका एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर इक्वल टू, अब देखिए एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये एक्स माइनस वाई है, इसकी वैल्यू कितनी दी हुई है वन दी हुई है, यहाँ वन रखिए, और ये स्क्वायर है ना तो यहाँ स्क्वायर लगाइए, प्लस ये क्या है फोर, और ये जो एक्स वाई है इसकी जगह क्या रखेंगे, थर्टी रखेंगे, उनके बीच में इंटू का साइन, इंटू थर्टी। तो ये हो जाएगा आपका एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा वन प्लस, और ये क्या हो जाएगा फोर, ये हो जाएगा वन ट्वेंटी, ठीक है। ये आया हमारे पास, पेज हम ऊपर करते हैं तो ये हो जाएगा हमारा एक्स प्लस वाई का whole square equal to one plus one twenty, ये क्या हो जाएगा, ये वन ट्वेंटी वन हो जाएगा। तो हमें देखिए एक्स प्लस वाई की वैल्यू चाहिए ना, तो ये स्क्वायर लगा है तो ये इधर शिफ्ट हो जाएगा, तो एक्स प्लस वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, plus minus under root one twenty one, और हम जानते हैं plus minus under root one twenty one ये किसका है, इलेवन स्क्वायर, इलेवन स्क्वायर जो है इसका यहाँ से इलेवन बाहर आ जाएगा। तो हमारे पास एक्स प्लस वाई की देखिए दो वैल्यूज आई हैं। अब तीन केसेस हैं, अब अब इस केस में फर्स्ट केस में दो केस और बनेंगे, ठीक है। देखिए हमारे पास x plus Y की वैल्यू आ गई ना, और हम ये इक्वेशन इसके साथ लगा देंगे x minus y equal to one, ठीक है। तो चलिए x minus Y की वैल्यू यहाँ पर हम क्या रखेंगे, x से यहाँ पर x minus y equal to क्या हम लेके चलेंगे वन, ठीक है। ये हमारा क्या लिखा हुआ है x minus Y. अब देखिए यहाँ पर x plus Y की दो वैल्यू, तो यहाँ पर देखिए दो केस बनेंगे, हम यहाँ पे केस ए ऐसे लिख रहे हैं और यहाँ पे लिख रहे हैं केस बी, ठीक है। तो केस ए में हम क्या लेके चलेंगे, व्हेन, अब यहाँ पे दो वैल्यू है तो पहले पॉजिटिव लेके चलेंगे, तो when x plus y equal to eleven. दूसरे केस में क्या लेके चलेंगे, x plus y equal to minus eleven, दो वैल्यूज आई है ना, और दोनों में ये कॉमन रखेंगे, क्या है x minus y equal to one और यहाँ पर क्या है x minus y equal to one. ये आपको समझ में आ रहा है ना, तीन केस तो ऊपर थे, अब हर केस में आपको दो दो केस लेके चलना होगा, क्योंकि यहाँ पर देखिए हर हर केस में आपका ना x plus Y की दो वैल्यूज आएंगी प्लस और माइनस में, तो ये हर केस में दो दो केस और बनेंगे, ठीक है। तो अब देखिए ये ये हमारे पास केस फर्स्ट में दो इक्वेशन, एक किया है एक किया है, केस बी में भी देखिए दो इक्वेशन, तो जस्ट इसको आप सॉल्व कर लीजिए। देखिए ये वाला जो इक्वेशन है ना, इसमें हम इक्वेशन को ऐड करेंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा two x equal to eleven plus one twelve, तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी, ये कैंसिल हो जाएगा तो टू सिक्स या ट्वेल्व सिक्स आया। तो अब हमको x की वैल्यू यहाँ पे सिक्स मिली है, तो y की वैल्यू कैसे मिलेगी, तो आप इस इक्वेशन में रख दीजिए, देखिए किसमें x माइनस वाई जो है ना इसमें रखिए, तो ये क्या है x minus y equal to one है, तो x की वैल्यू यहाँ पर सिक्स रखिए, तो six minus y equal to one, तो y की वैल्यू क्या होगी, ये माइनस वाई इधर चल जाएगा और वन इधर आ जाएगा, तो सिक्स में वन गया फाइव। तो आप यहाँ देख सकते हैं एक x की वैल्यू सिक्स आई है और y की वैल्यू क्या आई है फाइव आई है। अब ये केस बी सॉल्व कीजिए, तो इसको भी ऐड कीजिए तो ये कैंसिल, तो ये हो जाएगा टू एक्स इक्वल टू ये माइनस इलेवन और ये प्लस वन, तो ये माइनस टेन हो जाएगा, तो x की वैल्यू क्या आएगी, ये देखिए टू फाइव जा टेन, तो यहाँ पे आ रहा है माइनस फाइव, ठीक है, माइनस फाइव आ रहा है, तो y की वैल्यू किस इसमें पुट कर दीजिए, इसमें तो किसमें x minus y equal to one, इसमें आप x की वैल्यू पुट कर दिए क्या माइनस फाइव माइनस फाइव, यहाँ पे देखिए x की वैल्यू माइनस फाइव रखा इक्वल टू वन, तो यहाँ पे देखिए y की वैल्यू क्या होगी, माइनस फाइव को आर में सेट कर दीजिए, वन को इधर कर दीजिए, तो माइनस फाइव माइनस वन, तो यहाँ पर y की वैल्यू हमारे पास क्या आई, यहाँ y की वैल्यू हमारे पास आई माइनस सिक्स, ठीक है। तो देखिए इस केस ए में x की वैल्यू क्या आई है, सिक्स, तो y की वैल्यू आ रही है फाइव, ठीक है। ये आया हमारे पास x और y की वैल्यू। अच्छा, इस सेकंड केस में, सेकंड केस बी, x की वैल्यू क्या है हमारे पास, माइनस फाइव है, तो y की वैल्यू क्या है, माइनस सिक्स है, ठीक है। ये दो दो वैल्यूज आ गई हैं, ठीक है। अब ये हमारा x और y का आ गया। अब देखिए केस टू सॉल्व करते हैं, ये तो केस फर्स्ट था, अब ये केस टू हमारा देखिए ये है, ठीक है, इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये क्या है हमारा, मैंने पहले ही बता दिया, ये x माइनस वाई जो है ये हमारा है माइनस फोर्टीन और एक्स वाई की वैल्यू ये दी हुई है। तो मैंने क्या बताया था यहाँ पर आपको x प्लस वाई का होल स्क्वायर का फॉर्मूला, आपको x प्लस वाई एक इक्वेशन और चाहिए, तो इसका फॉर्मूला मैंने ऑलरेडी बता दिया। क्या था इसका फॉर्मूला, x माइनस वाई का whole square plus four x y, ये था, ये फॉर्मूला इसमें भी यूज होगा। तो ये देखिए केस सेकंड हम सॉल्व कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर ये क्या है आपका x प्लस वाई का होल स्क्वायर। अब ये देखिए ये x माइनस वाई है, इसकी वैल्यू कितनी दी हुई है, माइनस फोर्टीन, तो माइनस फोर्टीन का होल स्क्वायर यहाँ पे लगा दिया, प्लस ये क्या है फोर और ये है एक्स वाई, एक्स वाई की वैल्यू क्या है ये है, देखिए एक्स वाई की वैल्यू क्या है into minus one thirty five upon two, ये है, ठीक है। तो पेज ऊपर करते हैं, ये हमारा केस सेकंड सॉल्व हो रहा है। तो देखिए ये हो जाएगा एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर इक्वल टू, अब माइनस फोर्टीन का whole square minus minus plus और फोर्टीन का स्क्वायर क्या होता है वन नाइन्टी सिक्स। अब देखिए ये टू टू जब फोर कैंसिल प्लस, तो यहाँ क्या बच रहा है two into minus one thirty five, तो वन थर्टी फाइव को टू से इंटू कीजिए, तो ये पहले तो ये साइन यहाँ पे चेंज हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे क्या है आपका माइनस है ना, तो ये प्लस और ये माइनस यहाँ माइनस हो जाएगा, और टू को वन थर्टी फाइव से इंटू कीजिए तो वन थर्टी फाइव इंटू two, तो ये क्या हो जाएगा आपका टू फाइव जा टेन का जीरो, टू थ्री जा सिक्स सेवन और टू वन जा टू, तो ये हो जाएगा टू सेवेंटी। तो x प्लस वाई का होल स्क्वायर का वैल्यू क्या आएगा, इसमें से इसको माइनस कीजिए तो टू सेवेंटी में से आप वन नाइन्टी सिक्स माइनस कीजिए, तो ये क्या हो जाएगा टू सेवेंटी में से यस टेन में से सिक्स गया आपका फोर बचा, यहाँ बचा छः, छः में से नौ गया, सोलह में से नौ गया, यहाँ पे क्या बचा सेवेंटी फोर बचा। तो यहाँ पर आपका क्या आ रहा है देखिए फिर से देख लीजिए, यस सोलह, यस माइनस सेवेंटी फोर आ रहा है, क्योंकि ये देखिए ये आपका बड़ा है ना माइनस ये आया, तो x प्लस वाई की वैल्यू क्या होगी, ये स्क्वायर हम इधर शिफ्ट कर देंगे ना तो ये हो जाएगा plus minus with under root minus seventy four, ठीक है। तो x प्लस वाई इसको और क्या ले सकते हैं प्लस माइनस। अब आप जानते हैं कि कोई भी रूट के अंदर अगर निगेटिव में है तो उसको हम रूट सेवेंटी फोर को रूट में लिखिए, जो माइनस वन है रूट के अंदर इसको आई लिखते हैं, ठीक है। ये तो आप जानते हैं, आपने पढ़ा होगा कॉम्प्लेक्स नंबर क्लास इलेवंथ में, ठीक है। ये आया। अब तो यहाँ पर देखिए एक्स प्लस वाई यहाँ पर दो वैल्यूज आई है और हमारे पास एक्स माइनस वाई क्या दिया हुआ था, मैं पेज दिखा दूं आपको, ये दिया हुआ है देखिए यहाँ पे आपका माइनस फोर्टीन, वही से सेम चीज करेंगे। अब इसमें भी आपके दो केस बनेंगे, x माइनस वाई की वैल्यू कितनी माइनस फोर्टीन। दो केस कैसे बनेंगे, क्योंकि यहाँ पे एक, यहाँ पर देख सकते हैं आप एक प्लस है और एक माइनस है। तो देखिए केस यहाँ पर देखिए केस ए और यहाँ पे लेके चलेंगे केस बी, ठीक है। तो दो केस लेके चलेंगे, पहला केस क्या लेके चलेंगे, एक्स प्लस वाई की वैल्यू हम पॉजिटिव लेके चलेंगे, क्या लेके चलेंगे, प्लस सेवेंटी फोर आई, और यहाँ पे लेके चलेंगे x minus y equal to minus seventy four i, ठीक है। ये दो केस लेके चलेंगे, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों वैल्यू लेंगे और एक्स माइनस वाई दोनों में हम कॉमन रखेंगे, x minus y equal to minus fourteen और यहाँ पे क्या है x minus y equal to minus fourteen. तो ये दोनों केस में हम एक्स माइनस वाई कॉमन लेके चलेंगे। तो यहाँ पर भी देखिए दो इक्वेशन है, तो सॉल्व कीजिए, इसको इक्वेशन ऐड करते हैं तो ये कैंसिल, तो x plus x two x हो गया, ठीक है। इन दोनों को ऐड करेंगे तो आपका क्या आएगा, ये आएगा आपका root seventy four i minus fourteen, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए एक्स की वैल्यू क्या होगी, एक्स की वैल्यू यहाँ पर आएगी आपकी root seventy four i minus fourteen, ये टू जो है इधर चला जाएगा, इसके इंटू में आ जाएगा, तो ये एक्स की वैल्यू आ गई। वाई की वैल्यू कैसे आएगी, वाई की वैल्यू को जो है हम किसमें पुट करेंगे, यहाँ पर, यहाँ पर हम इसमें पुट करेंगे, x minus y equal to minus fourteen. क्या है हमारा एक्स माइनस, किसी भी इसमें चाहे इस इक्वेशन में रखी चाहे इस इक्वेशन में, तो x minus y equal to क्या है माइनस फोर्टीन, तो वाई की वैल्यू क्या होगी, यहाँ से पहले वाई की वैल्यू निकाल लीजिए, ये देखिए माइनस वाई इधर शिफ्ट कर लीजिए तो प्लस वाई हो जाएगा, ये एक्स यहाँ पे लिखिए माइनस फोर्टीन इधर, तो ये एक्स प्लस फोर्टीन हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ से हम एक्स की वैल्यू रखेंगे तो हमें वाई मिल जाएगा, ठीक है। तो वाई इक्वल टू क्या हो जाएगा यहाँ पर एक्स, एक्स की वैल्यू क्या है, एक्स की वैल्यू ये है, क्या है root seventy four i minus fourteen upon two, और ये क्या है प्लस फोर्टीन है, तो y की वैल्यू क्या हो जाएगी root seventy four i minus fourteen, LCM लीजिए टू फोर जा एट, टू वन जा टू अपॉन टू, ठीक है। तो y की वैल्यू क्या आएगी आपकी, यहाँ पर पेज ऊपर करते हैं, ये आ जाएगा हमारा रूट सेवेंटी फोर आई, और ये इसको सॉल्व कीजिए तो plus minus minus twenty eight में से फोर्टीन माइनस कीजिए तो ये हो जाएगा एट में से फोर गया फोर वन, ये आया अपॉन टू, तो ये हमारे पास y की वैल्यू आई है, ठीक है, ये आई है। और x की वैल्यू क्या है हमारे पास, x की वैल्यू देखिए क्या आई है root seventy four i minus fourteen, minus fourteen upon two, और y की वैल्यू जस्ट यहाँ पे निगेटिव साइन लग गया, seventy four i sorry plus sign लगा, अगर यहाँ x का वैल्यू में निगेटिव है तो इसमें आपका क्या है अपॉन टू, तो ये आया हमारे पास x और y की वैल्यू, ठीक है, किसमें केस, केस ए में, ठीक है। इसको पेज ऊपर करते हैं, इसको सर्कल कर देते हैं, ठीक है, ये आया, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए तीन केसेस थे, हर केस में दो दो वैल्यू एक्स वाई की आई। यहाँ पर भी देखिए ये अभी एक केस सेकंड में, केस सेकंड में भी दो केस बने हैं, पहले केस में केस ए में एक्स वाई की वैल्यू ये आई है, ठीक है। अब देखिए ये वाला केस लेके चलिए केस बी, ठीक है, तो इसमें भी दो इक्वेशन है तो दोनों को ऐड कर लीजिए कैंसिल, तो x plus x two x हो गया, ठीक है। ये देखिए ऐड होगा ना, तो देखिए माइनस सेवेंटी फोर आई और ये माइनस फोर्टीन हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू क्या आएगी, ये minus root seventy four i minus fourteen upon ये टू है इंटू में इधर चला जाएगा डिवाइड में, ठीक है। तो यहाँ पर अब y की वैल्यू निकाली तो y हमारा क्या है, y हमारा x plus fourteen, ये किस कैसे आया है, इससे आया है, यहाँ से हम ये आया था कितना x plus fourteen, तो इसमें रख दीजिए x की वैल्यू, एक्स की वैल्यू इसमें हम रख देंगे तो हमें वाई मिल जाएगा, तो y equal to x कितना आया है, देखिए ये आया है, रखिए यहाँ पर minus seventy four i minus fourteen upon two और ये क्या है प्लस फोर्टीन है, तो एलसीएम लेंगे तो आपका क्या आएगा minus root seventy four i minus fourteen और ये इधर जाएगा तो ट्वेंटी एट अपॉन टू हो जाएगा, ठीक है। तो पेज ऊपर करते हैं तो वाई की वैल्यू क्या आएगी यहाँ पर, y equal to minus seventy four i, अब देखिए इसको सॉल्व कीजिए तो प्लस फोर्टीन अपॉन टू, तो ये हमारे पास y की वैल्यू आई है, ठीक है। तो मैं x और y दोनों एक साथ लिख दूं यहाँ पर, ठीक है, ये देखिए मैं लिख देती हूँ। तो x की वैल्यू कितनी आई है, x equal to आया है हमारे पास minus root seventy four i minus fourteen upon two और y की वैल्यू क्या आई है minus root seventy four i plus fourteen upon two. तो ये हमारे पास आया है ये एक्स वाई की वैल्यू, ठीक है। तो ये केस सेकंड था, हर केस में दो दो वैल्यूज एक्स वाई की आ रही है, ठीक है। आप चलिए हम केस, ये हम अब केस थर्ड हम सॉल्व करते हैं। केस थर्ड हमारा देखिए ये है, ये हमारा केस थर्ड, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए यहाँ पे मैं इस तरीके से लाइन खींच दूँ, ठीक है। <coughs> तो देखिए ये हमारे पास क्या है, एक्स माइनस वाई, ये एक्स माइनस वाई कितना है हमारे पास थर्टीन है और एक्स वाई क्या है माइनस फिफ्टी फोर है, ठीक है। मैंने आपको बता दिया था कि ये एक्स माइनस वाई, तो हमने एक्स प्लस वाई का वैल्यू निकालना है तो फॉर्मूला क्या बना था, सब में यही फॉर्मूला यूज होगा, वो था एक्स माइनस वाई का whole square plus four x y, ये था, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक्स माइनस वाई की वैल्यू कितनी दी हुई है, ये दी हुई है थर्टीन, तो यहाँ पे थर्टीन का होल स्क्वायर लिखिए प्लस फोर और एक्स वाई की वैल्यू यहाँ क्या दी है माइनस फिफ्टी फोर, ठीक है। ये हो गया, यहाँ पर पेज ऊपर करते हैं तो ये हो जाएगा x plus Y का होल स्क्वायर, थर्टीन का स्क्वायर क्या होता है वन सिक्सटी नाइन, अच्छा ये प्लस और ये माइनस माइनस हो जाएगा तो फोर को इसमें इंटू कीजिए तो ये हो जाएगा फोर फोर जा सिक्सटीन, ठीक है, और क्या हो जाएगा फोर फाइव जा ट्वेंटी, तो ये ट्वेंटी वन इतना आया इक्वल टू, अब देखिए माइनस कीजिए टू हंड्रेड सिक्सटीन में से आप वन सिक्सटी नाइन माइनस कीजिए तो ये क्या आ जाएगा, देखिए टू हंड्रेड सिक्सटीन, सोलह में से नौ गए, यहाँ सात बचा, ठीक है, यहाँ बचा आपका दस, दस में से छः गए आपका क्या बचा यहाँ पर चार बचा, तो ये आपका कितना आ रहा है माइनस है, देखिए फिर से देख लीजिए सात, यस माइनस फोर्टी सेवन आ रहा है, माइनस फोर्टी सेवन, तो x प्लस वाई का होल स्क्वायर का वैल्यू इतना आया है, तो x प्लस वाई कितना होगा, ये स्क्वायर जो है इधर जाएगा तो plus minus with under root minus forty seven हो जाएगा, और हम जानते हैं कि इसको हम किस तरीके से लिख सकते हैं, इसको इसको हम लिख सकते हैं यहाँ पर रूट फोर्टी सेवन और ये माइनस है जो है रूट के अंदर, इसको आई बोलते हैं। तो हमारे पास x प्लस वाई की देखिए यहाँ पर भी दो वैल्यूज आई हैं, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसमें भी केस दो लेकर चलेंगे, केस ए और यहाँ पे लेकर चलेंगे केस बी, तो हर केस में हम पहला केस में क्या रहेगा, जब x plus Y हमारा यहाँ पर क्या रहेगा, पॉजिटिव, तो पॉजिटिव है तो साइन लगाने की जरूरत नहीं है, तो 47 आई लेके चलिए। दूसरे केस में x y plus Y की वैल्यू क्या लेके चलेंगे, निगेटिव, तो यहाँ पे निगेटिव रूट फोर्टी सेवन आई लिखे, ठीक है। और हर दोनों केस में हम x minus Y common लेके चलेंगे। तो x minus Y की वैल्यू कितनी है यहाँ पर मैं दिखा दूँ, आप देख सकते हैं ये क्या है, 13 है। तो दोनों केस में हम x minus Y common लेके चलेंगे, ठीक है। X minus Y की वैल्यू कितनी है, 13, यहाँ पर भी क्या है, x minus y equal to thirteen, ठीक है, ये लेके चले। तो चलिए अब सॉल्व करते हैं हम इसको यहाँ पर, जैसे हमने और दो केसेस में किए हैं। तो ये देखिए ये दो इक्वेशन एक ही है और दूसरा ये, तो इन दोनों को ऐड कर देंगे। ऐड करेंगे तो वाई वाई कैंसिल हो जाएगा, x plus x two x हो जाएगा, और इन दोनों को ऐड करेंगे तो root forty seven i plus thirteen हो जाएगा। तो एक्स की वैल्यू क्या होगी, root forty seven i plus thirteen और टू यहाँ देखिए इंटू में है, इधर आएगा डिवाइड में चला जाएगा। यहाँ से भी देखिए ये दो केस हैं यहाँ पर, इनको भी ऐड करेंगे तो ये minus minus plus minus cancel, तो ये टू एक्स इक्वल टू, अब इन दोनों को आप ऐड करेंगे तो देखिए क्या होगा, थर्टीन माइनस, देखिए ये निगेटिव मैंने तो इसको बाद में लिखिए, thirteen minus root forty seven i, तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, thirteen minus root forty seven i upon ये टू है, इधर डिवाइड में चला आएगा। ये तो एक्स की वैल्यू आई है, तो वाई की वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो वाई की वैल्यू देखिए हमारा जो दूसरा इक्वेशन है जो कि दोनों में कॉमन है वो क्या है, x minus y equal to thirteen, तो यहाँ से वाई की वैल्यू क्या आएगी, एक्स, और ये प्लस थर्टीन इधर आ जाएगा, माइनस वाई आर एच एस में चला जाएगा, तो ये प्लस थर्टीन इधर आएगा तो माइनस थर्टीन, तो यहाँ पर यहाँ पर एक्स की एक्स की वैल्यू रखेंगे तो हमारे पास वाई आएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे रखिए, यहाँ पर भी देखिए यही चीज लेके चलेंगे, y equal to x minus thirteen, ठीक है। तो देखिए y equal to x, x की वैल्यू कितनी आई है, देखिए ये आई है, तो यहाँ पर इसकी जगह रखिए क्या है, root forty seven i plus thirteen upon two, और ये क्या है माइनस थर्टीन, तो y की वैल्यू क्या हो जाएगी, एलसीएम लेंगे तो रूट फोर्टी सेवन, देखिए i बाहर है, इस पर ध्यान दीजिएगा थोड़ा यहाँ पर, ठीक है, root forty seven i plus thirteen minus two को थर्टीन से इंटू कीजिए, two three six two one जा टू अपॉन टू, ये आया हमारे पास, ठीक है। तो इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से y की वैल्यू क्या आएगी, और रूट फोर्टी सेवन आई, अब प्लस माइनस माइनस इसमें थर्टीन माइनस कीजिए तो ये आ जाएगा माइनस थर्टीन आएगा अपॉन टू, तो ये y की वैल्यू आई है, ठीक है। यहाँ पर भी देखिए y की यहाँ पर x की वैल्यू रखिए तो केस बी में x की वैल्यू क्या आई है, ये देखिए ये आया है ना, यहाँ पे रखिए thirteen minus root forty seven i upon two, और ये क्या है माइनस थर्टीन, यहाँ पे लिखिए, तो y equal to हो जाएगा thirteen minus root forty seven i minus, इसको एलसीएम लेंगे तो टू थ्री सिक्स टू वन जा टू अपॉन टू हो जाएगा, तो y की वैल्यू क्या होगी, पेज ऊपर करते हैं तो ये हो जाएगा y की वैल्यू यहाँ पर थर्टीन माइनस थर्टीन नहीं रहेगा, सॉरी यहाँ गलत हो गया है, ये देखिए यहाँ पर ये क्या होगा, ये थर्टीन आपका, ये प्लस थर्टीन और ये minus twenty six, plus minus minus, तो ये हो जाएगा माइनस थर्टीन क्योंकि ट्वेंटी सिक्स बड़ा है, और ये क्या है आपका माइनस और root forty seven i upon two, ठीक है। तो देखिए केस ए और केस बी में मैं यहाँ पे दोनों का वैल्यू लिख दूँ, यहाँ पर देखिए एक्स की वैल्यू क्या है, यहाँ पर है एक्स की वैल्यू है Root forty seven i plus thirteen upon two और y की वैल्यू क्या है, root forty seven i minus thirteen upon two, ठीक है। तो ये केस ए में एक्स वाई की वैल्यू ये आई है, यहाँ पर एक्स की वैल्यू क्या आई है मैं यहाँ पे दिखा दूँ आपको पहले यहाँ पर, यस ये क्या है, हम ये है thirteen minus thirteen minus root forty seven i upon two और y की वैल्यू क्या है minus thirteen minus root forty seven i upon two. तो हर केस में दो दो वैल्यूज आई हैं एक्स वाई, यानी कि टोटल छह वैल्यूज आई हैं एक्स वाई की, ठीक है। देखिए मैं सब में दिखा दूं आपको, ये देखिए पेज इधर करके सब आ चुका है यहाँ पर, ठीक है। ये देखिए पहले वाले में क्या था, ये देखिए पहले वाले केस में दो वैल्यूज आए, x equal to six, y equal to five और x equal to minus five और y equal to minus six. दूसरे केस में आप देख सकते हैं ये दो वैल्यूज आई हैं, आप देख सकते हैं ये एक ये आया है, दूसरा ये आया एक्स वाई की वैल्यू। और तीसरे केस में भी देखिए दो वैल्यूज आई हैं, मैंने यहाँ पे सब लिख दिया है, एक ये है और दूसरा ये है, ठीक है। तो अगर आप चेक करके देखना भी चाहते हैं तो वो भी आपका आ जाएगा। चलिए फर्स्ट केस में मैं चेक करके आपको दिखा देती हूँ कि ये जो एक्स वाई की वैल्यू आई है कि नहीं। तो कैसे चेक करेंगे, तो हमारा जो मेन इक्वेशन था वो क्या था, x square plus y square equal to sixty one था, और दूसरा क्या था, x cube minus y cube equal to ninety one, ठीक है। तो चेक करना है आपको, तो पहले ये वैल्यू रखिए, वैल्यू रखिए, ये किसमें, चाहे आप इसमें रखिए, यही इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड था, किसी दोनों में कोई एक सेलेक्ट कर लीजिए। मैं ये पहला वाला सेलेक्ट करती हूँ, एक्स की वैल्यू सिक्स यहाँ पे रखिए, तो सिक्स का होल स्क्वायर प्लस वाई के फाइव है तो यहाँ फाइव का होल स्क्वायर, तो ये हमारा एल एच एस है। तो सिक्स थर्टी सिक्स और फाइव फाइव जो ट्वेंटी फाइव, इसको सॉल्व करेंगे तो ये क्या आएगा सिक्सटी वन, आर एच एस के बराबर आ गया, आर एच एस के बराबर आ गया ना। तो आप ये देखिए यहाँ पे चेक हो गया, यानी कि ये वैल्यू सही है। उसी तरीके से आप ये वैल्यू सेकंड में भी रखेंगे तो भी सही होगा। तो एक तो, तो ये हो गया, दूसरा मैं यहाँ पर ये जो देखिए दो केस में आपका कॉम्प्लेक्स नंबर आया है, तो मैं यहाँ पर भी एक चेक करके दिखा दे रही हूँ। मैं ये वैल्यू लेके चल रही हूँ, तो किसमें मैं रखूंगी, मेन इक्वेशन हमारा क्या था, x square plus y square equal to क्या है, सिक्सटी वन है, यही है ना हमारा जो मेन इक्वेशन में, ठीक है ना। दो इक्वेशन है तो मैं इसी में रख के देख रही हूँ। देखिए ये है ना, दोनों इक्वेशन लिख दिया। फर्स्ट इक्वेशन हमारा ये था ना, x square plus y square, इसमें मैं आपको वैल्यू रख के दिखा दे रही हूँ। कौन सा दो वैल्यू, ये एक्स और वाई की है। तो देखिए एक्स की वैल्यू ये है ना, तो यहाँ पे रखिए इस एक्स की जगह क्या है, root seventy four i minus fourteen upon two, और यहाँ पे होल स्क्वायर है तो लगाइए। देखिए एल एच एस में रख रहे हैं प्लस, और ये क्या है वाई है, वाई की वैल्यू क्या है हमारे पास ये है, देखिए ये अपॉन टू लिखा हुआ है, तो रूट सेवेंटी फोर आई क्या है प्लस फोर्टीन अपॉन टू, और यहाँ पे होल स्क्वायर लगा, यहाँ लगा दीजिए। इसको सॉल्व कीजिए तो सिक्सटी वन आ गया, तो ये भी वैल्यू सही है। तो चलिए मैं इसको सॉल्व करके दिखाई देती हूँ। ये आया हमारे पास, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर पूरे में आपका होल स्क्वायर लगा, यानी कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में। देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, सेवेंटी, सॉरी यहाँ पर देखिए आई बाहर है, ठीक है, seventy four i minus fourteen, हम अलग अलग करके भी इस तरीके से लिख सकते हैं, होल स्क्वायर अपॉन टू का होल स्क्वायर लिख सकते हैं ना, प्लस यहाँ पर भी देखिए न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को अलग अलग स्क्वायर करके तो हम लिख ही सकते हैं ना, का होल स्क्वायर अपॉन टू का होल स्क्वायर लिख दिया, ठीक है। तो ये हो जाएगा root seventy four i minus fourteen का whole square upon two two जब फोर हो जाएगा, प्लस यहाँ पर भी देखिए root seventy four i plus fourteen का होल स्क्वायर अपॉन टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ठीक है। ये यहाँ ऊपर करते हैं। अब देखिए यहाँ पर आपका यहाँ डिनोमिनेटर में यहाँ पर भी फोर है और डिनोमिनेटर में यहाँ पर भी फोर है, तो फोर अपॉन में है तो वन अपॉन फोर कॉमन निकाल दीजिए, तो बचेगा क्या आपका, ये बचेगा, क्या बचेगा, root seventy four i minus fourteen का होल स्क्वायर प्लस और क्या बचेगा यहाँ पर, root seventy four i plus fourteen का होल स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज। इसको सॉल्व करते हैं, आरएचएस के बराबर आना चाहिए, तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो ये वन अपॉन फोर बाहर रहने दीजिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर <coughs> ये क्या है, माइनस है और यहाँ स्क्वायर है, तो इस पूरे को ना आप ए समझिए और इसको आप बी समझिए, तो ये हो जाएगा आपका ए माइनस बी का होल स्क्वायर के फॉर्मेट में, जो कि होता है a square minus two a b plus b square. तो ये फॉर्मूला लगेगा इसमें। तो देखिए ए, ए हमारा क्या ये है, तो रूट सेवेंटी फोर आई का whole square a square minus two a b, तो टू इंटू ए हमारा क्या है, root seventy four i into क्या है हमारा बी, क्या है हमारा फोर्टीन है, प्लस बी स्क्वायर, बी हमारा क्या है फोर्टीन, तो फोर्टीन का होल स्क्वायर ये हो गया। अब ये प्लस लगाइए, अब यहाँ पर देखिए इसको आप ए समझिए, इसको आप बी समझिए, बीच में प्लस है तो यहाँ पर ए प्लस बी का होल स्क्वायर फार्मूला लगेगा, जो कि होता है a square plus two a b plus b square. तो यहाँ पर देखिए ए हमारा क्या है, ये इसके जगह ये फॉर्मूला आया, ये ओपन किया, अब इसमें फॉर्मूला लगाएंगे तो ए स्क्वायर, तो रूट सेवेंटी फोर आई का whole square plus two a b, तो टू इंटू ए क्या है, root seventy four i into fourteen plus b square, यानी कि फोर्टीन का स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज, ठीक है। इस तरीके से आया, पेज हम ऊपर करते हैं। अब यहाँ पे देखिए क्या क्या चीज कैंसिल हो सकता है, ध्यान दीजिएगा, ये माइनस में है पूरा टर्म और यहाँ पे देखिए ये प्लस में आपका क्या है, ये वाला टर्म है, तो सेम है two root seventy four i into fourteen यहाँ पर वही है, तो कैंसिल, ये कैंसिल क्या क्या बच रहा है, वन अपॉन फोर हमारे पास बच रहा है रूट, देखिए इस, ये क्या बच रहा है, मैं वो लिख दूँ सेवेंटी फोर आई का होल स्क्वायर और ये क्या है प्लस फोर्टीन का होल स्क्वायर, फिर क्या बच रहा है, ये बच रहा है plus root seventy four i का होल स्क्वायर और ये बच रहा है प्लस फोर्टीन का होल स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज, ये हमारे पास बच रहा है, ठीक है। इसी को बस सॉल्व, सॉल्व करना है। तो देखिए ये क्या हो जाएगा वन अपॉन फोर, अब देखिए यहाँ पे पूरे पे स्क्वायर लगा है, तो रूट सेवेंटी फोर का होल स्क्वायर, तो रूट सेवेंटी फोर को पहले इंटू कीजिए दो बार तो सेवेंटी फोर हो जाएगा, और आई को दो बार इंटू कीजिए तो ये आई स्क्वायर हो जाएगा, प्लस फोर्टीन का होल स्क्वायर हम जानते हैं कितना होता है वन नाइन्टी सिक्स प्लस यहाँ पर भी देखिए इसको सॉल्व कीजिए तो रूट सेवेंटी फोर का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा सेवेंटी फोर और आई को दो बार इंटू करेंगे तो आई स्क्वायर प्लस फोर्टीन का होल स्क्वायर वन नाइन्टी सिक्स हो जाएगा। ये आपको समझ में आया? पेज हम ऊपर करते हैं, ठीक है। तो देखिए ये क्या हो जाएगा वन अपॉन फोर, तो यहाँ पे देखिए ये प्लस है और ये भी आपका क्या है प्लस है, ये प्लस है ना, दो बार आ रहा है तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं two into seventy four I square लिख सकते हैं ना, दो बार रिपीट हो रहा है तो। उसी तरीके से plus one ninety six plus one ninety six इन दोनों को ऐड कर लीजिए तो one ninety six plus one ninety six छः छः बारह, ठीक है, और ये दस और नौ नाइनटीन, ठीक है, और वन देखिए छः छः बारह दस नाइनटीन और ये थ्री हंड्रेड नाइन्टी टू आया इक्वल टू, अब देखिए यहाँ पे लिख देते हैं वन वन अपॉन फोर। अब देखिए two into seventy four into I square की वैल्यू हम जानते हैं, पढ़े हैं, आई स्क्वायर जो होता है माइनस वन के बराबर होता है, तो इसकी जगह माइनस वन लिखिए प्लस थ्री नाइन्टी टू ये लिख दिया हमने यहाँ पर, ठीक है। पेज हम ऊपर करते हैं तो ये हो जाएगा वन अपॉन फोर। अब देखिए इसको इंटू कीजिए पहले तो टू से इसको इंटू कीजिए, टू फोर जा एट, ठीक है, और टू टू फोर जाए टू सेवन जा fourteen with negative sign, plus ये क्या है आपका थ्री नाइन्टी टू है। तो अब इसको सॉल्व कीजिए, क्या है थ्री नाइन्टी टू है, ये वन फोर्टी एट है, तो देखिए बारह में से आठ गया आपका क्या बचा चार बचा, ठीक है, यहाँ बचा आपका आठ में से चार गया फोर और थ्री में से वन गया आपका क्या बचा, थ्री में से वन गया आपका ये two two hundred forty four बच रहा है, तो ये क्या बच रहा है वन अपॉन फोर इनके बीच में इंटू, और इसको सॉल्व किया तो क्या है टू हंड्रेड फोर्टी फोर। अब देखिए कट जाएगा फोर सीधा ट्वेंटी फोर, फोर वन जा फोर, सिक्सटी वन आया ना आपका आर एच एस के बराबर, आर एच एस के बराबर आ गया। यहाँ पर देखिए मैं दिखा दूँ आपको, हम ये देखिए बहुत लंबी क्वेश्चन है ये, लेकिन अगर समझ जाएंगे तो बहुत जल्दी सॉल्व हो जाएगा। हम यहाँ पर रखे थे ना, इसमें देखिए यहाँ पर रखे थे एक्स स्क्वायर, यहाँ पे इसको एल एच एस सॉल्व करते देखिए L H S, L H S में हमने रखा वैल्यू, आर एच एस कितना सिक्सटी वन, आप यहाँ देख सकते हैं कि सिक्सटी वन हम यहाँ पर आ भी गया है, ये देखिए, ये देखिए सॉल्व किया तो ये आ गया ना सिक्सटी वन। तो यहाँ पर L H S R H S दोनों बराबर है, इसका मतलब ये है कि जो हमारा वैल्यू आया है ना वो सही आया है। तो मैंने दोनों पहला केस सॉल्व चेक करके दिखा दिया, दूसरे में क्या था कॉम्प्लेक्स नंबर उसको भी रख के मैंने दिखा दिया, तीसरा आप चेक कीजिएगा तो ये भी आपका सही आएगा। तो उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन जो है अच्छे से समझ में आ गया।